हेलो दोस्तों, welcome to my channel. मैं सनत आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों, हालांकि बहुत टाइम हो गया है, मेरा इस वीडियो डालने में बहुत देर हो चुका है, क्योंकि मैं अभी मुझे क्या हो रहा है, टाइम का बहुत ही प्रॉब्लम हो रहा है। एक्चुअली जब अन जो लॉकडाउन चल रहा था तब क्या हो रहा था, टाइम बहुत मिल रहा था तो मैं हर एक दिन एक एक वीडियो डाल रहा था। लेकिन अभी सब कुछ अनलॉक हो रहा है, मेरा ऑफिस भी स्टार्ट हो गया है, तो हफ्ते में एक ही दिन छुट्टी मिल रहा है, उसमें भी घर के काम काज हो रहा है, तो उसीलिए मुझे समय नहीं मिल रहा है। सो जो लोग नए हैं प्लीज़ अपसेट मत होइए, मुझे जब भी टाइम मिलेगा मैं वीडियो डालता रहूँगा, आप मेरे साथ बने रहिए। तो दोस्तों, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं FITTING WORKSHOP के बारे में। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक पार्ट है वर्कशॉप में, जो इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ये बहुत ही एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको लाइफ लॉन्ग आपको काम में आने वाला है ये जो चीज़ें हैं। हालांकि मैं प्रैक्टिकली यहाँ पे कुछ भी करके नहीं दिखाने वाला हूँ क्योंकि यहाँ पे अवेलेबल नहीं है इंस्ट्रूमेंट्स, ओके, और टूल्स, लेकिन मैं जो प्रोसेस बताऊँगा और यूजेस ऑफ टूल्स बताऊँगा या जो चीज़ें मैं यहाँ पे डिस्कस करने जा रहा हूँ वो अगर आप ध्यान में रखेंगे, आपके दिमाग में रखेंगे तो आपको प्रैक्टिकल करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी और ये आपको लाइफ लॉन्ग याद रहेगा, ठीक है। तो ये आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी इसकी FITTING WORKSHOP के ऊपर कोई अगर क्वेश्चन आएगा तो आप फटाक से आंसर दे सकते हैं। तो ध्यान में रखते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, आज का टॉपिक है फिटिंग फिटिंग FITTING WORKSHOP, और इसे हम लोग bench work भी बोलते हैं, bench work. ओके दोस्तों, तो FITTING WORKSHOP को हम लोग bench work भी बोलते हैं। तो दोस्तों, FITTING WORKSHOP आखिर है क्या, डेफिनेशन अगर बोलेंगे तो FITTING WORKSHOP है क्या, फिटिंग में होता क्या है। फिटिंग एक्चुअली जैसे कि नाम सुन के ही आपको समझ में आ रहा है, कुछ फिटिंग करना है। क्या फिटिंग करना है? जो मशीन पार्ट्स है असेंबली करना है, उसको असेंबल करना है, ठीक है। तो ये जो काम होता है जो वर्कशॉप के जिस पार्ट में होता है उसे हम लोग फिटिंग बोलते हैं। और इसके लिए कोई भी सपोज बहुत सारा पार्ट्स है उसको असेंबल करना है, तो असेंबल करने के लिए हमें कुछ कुछ वहाँ पे ऑपरेशंस करना है। सपोज कहाँ पे भी कुछ मेटल रिमूव करना है, कहीं पे भी प्लेनिंग करना है, कहीं पे भी ड्रिल करना है, ठीक है, ऐसे ऐसे कहीं पे थ्रेड बनाना है, ऐसे ऐसे बहुत सारे काम रहता है FITTING WORKSHOP में, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कैसे कैसे काम यहाँ पे होता है। तो दोस्तों, फर्स्ट ऑफ ऑल आप देखिए यहाँ पे कि FITTING WORKSHOP में मैं एक एक आपको जॉब नॉर्मली नॉर्मली एक जॉब दिखा रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि college wise different different job होता है प्रैक्टिकल WorkShOP में, ठीक है। ऐसा कोई स्पेसिफिक जॉब नहीं है कि यही होगा फर्स्ट ईयर में इंजीनियरिंग में यही जॉब होता है, ऐसा कोई बात नहीं है। डिफरेंट कॉलेजेस में डिफरेंट डिफरेंट जॉब बनाते हैं, लेकिन मैं ट्राई करूँगा कि जो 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 ऑपरेशंस है सब कुछ कवर हो जाए एक ही जॉब में, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक एक सिंपल सा एक जॉब बनाता हूँ। सपोज ये एक मेटल पीस है, ठीक है, और फिटिंग में ध्यान में रखना है, फिटिंग में कौन सा मटेरियल के ऊपर काम होता है, ऑब्वियसली मेटल पीसेस के ऊपर, का वुडन पीसेस के ऊपर काम नहीं होता है। FITTING WORKSHOP is for metal pieces, metal metal के ऊपर काम होता है, ठीक है। तो ये ऐसा एक मेटल पीस आपको दिया जाएगा, ठीक है। सपोज इसका डायमेंशन मैं दे रहा हूँ, ठीक है, तो 50 लेंथ, सपोज इसका भी दे रहा हूँ 50, 50, 50, और थिकनेस सपोज इसका थिकनेस थिकनेस रहेगा एक वो 5 एम एम, आप पकड़ लीजिए कि उसका थिकनेस 5 एम एम है, ठीक है। ऐसा एक जॉब है, आपको क्या करना पड़ेगा, ये है एक जॉब है स्टील का, माइल्ड स्टील का ऑब्वियसली। तो इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, इसमें आपको क्या करना है, इस इसके ऊपर आपको ऐसा मेटल पीस दिया जाएगा, उसके ऊपर आपको this is 20, this is 20, okay, so this is 20 and this is 20, this is the okay. So ऐसा एक मेटल पीस दिया जाएगा और सपोज ये डायमेंशन दिया हुआ है 20 सब मिलीमीटर में है, ठीक है। तो ये जो पोर्शन है इसको आपको रिमूव करना है, ठीक है, ये जो पोर्शन है आपको रिमूव कर देना है, ठीक है। और, और एक चीज, यहाँ पे एक, यहाँ पे एक ड्रिल करना पड़ेगा, यहाँ पे एक ड्रिल है, ठीक है। तो यहाँ पे एक ड्रिल है, ड्रिल के अंदर में क्या है, एक थ्रेड है, ठीक है। ड्रिल के अंदर में एक थ्रेड का साइन दिया हुआ है, तो ड्रिल के अंदर में थ्रेड है, थ्रेड बनाना पड़ेगा। फर्स्ट ऑफ ऑल तो यहाँ पे ड्रिल करना पड़ेगा, उसके बाद एक इंटरनल थ्रेडिंग है यहाँ पे, ठीक है। तो ऐसा एक जॉब है। तो सपोज ये जो मेटल पीस है ये किस मटेरियल का है, फर्स्ट क्वेश्चन ये वाइवा में भी पूछा जाता है कि FITTING SHOP में आपने जो काम किया है वो कौन से मटेरियल का है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जवाब देना है that is mild steel. Mild steel का ये स्पेसिमेन रहता है, आपको दिया जाएगा माइल्ड स्टील का एक टुकड़ा ऐसा, ठीक है। ये जो माइल्ड स्टील का एक टुकड़ा है, तो माइल्ड स्टील क्या है मैं प्रीवियस वीडियो में बता चुका हूँ कि माइल्ड स्टील क्या होता है। माइल्ड स्टील स्टील का एक पार्ट होता है। तो माइल्ड स्टील है लो कार्बन स्टील। स्टील तीन तरह का होता है, low carbon steel, medium carbon steel, high carbon steel, ठीक है। तो ये है low carbon steel, means mild steel is a material, mild steel, ठीक है। माइल्ड स्टील में क्या रहता है, ये 0.3% कार्बन रहता है, मैक्सिमम, मैक्सिमम 0.3% कार्बन रहता है, ठीक है। और स्टील आप तो जानते हैं, स्टील का डेफिनेशन तो आपको मालूम ही होगा, it is an alloy of iron and carbon and the percentage of carbon is not more than 1.5%। Okay, so 1.5 तो 0.3 के अंदर हो गया माइल्ड स्टील, ठीक है, मतलब low carbon steel, this is the low carbon steel, mild steel is a low carbon steel, this is the low carbon steel, low carbon, low carbon steel, okay. Then इसके ऊपर 0.3 से ऊपर medium carbon steel, 0.3, 0.32, 0.7 medium, okay. और नेक्स्ट 0.7 से ये 1.5 almost high, high medium, this is the medium, medium, okay, this is the high, high carbon steel, okay. Clear दोस्तों? तो ये इतना था, समझ में आ गया। एक, एक, अ, आपको ये, हम्म, स्टील का, माइल्ड स्टील का स्पेसिमेन दिया जाएगा, ठीक है। तो मैं ये इसको इरेज कर देता हूँ, माइल्ड स्टील का स्पेसिमेन यहाँ पे दे दिया जाएगा, इसको काम पे करना है यहाँ पे। तो first of all, first of all यहाँ पे क्या-क्या ऑपरेशंस होने वाला है, ठीक है। ऑपरेशन वाइज मैं टूल भी डिस्कस करते जा, चला जाऊंगा, ठीक है। तो क्या-क्या फर्स्ट, फर्स्ट ऑपरेशन क्या आएगा यहाँ पे, यहाँ पे फर्स्ट ऑपरेशन क्या आएगा, प्लेनिंग, Okay, planing, first planing operation आएगा, next two marking, okay, then three cutting and drilling, number four, number four, number four is tapping, number five dyeing. Okay, so these are the operations here. Drilling के बाद यहाँ पे जो ड्रिलिंग है, ड्रिलिंग के बाद आप रिमिंग भी कर सकते हैं, ठीक है। एक्चुअली रिमिंग होता है, ड्रिलिंग के बाद रिमिंग होता है यहाँ पे, ठीक है। तो ड्रिलिंग के बाद आप रिमिंग कर सकते हैं, रिमिंग के बाद आप ये सब ऑपरेशंस कर सकते हैं, ठीक है। और एक चीज़ यहाँ पे कटिंग के बाद आप इस, ये जो एज है, ठीक है, बहुत सारे कॉलेजेस में क्या होता है, ये एज मतलब प्लेनिंग करने के लिए बोल सकता है और बोल सकता है कि नहीं नॉर्मल कटिंग रहेगा, यहाँ पे आपको प्लेनिंग नहीं करना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे देखो ध्यान से, तो फर्स्ट, फर्स्ट ऑफ ऑल ये मेरा जॉब है, प्लेनिंग ऑपरेशन करना है, ठीक है, दिया हुआ है। प्लेनिंग क्या करना है देखो, यहाँ पे चारों साइड्स है, ये एक साइड है, ये, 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 ठीक है। तो प्लेनिंग में क्या यूज़ होगा, फाइल यूज़ होगा। फाइल, फाइल के बहुत सारे टाइप्स है, cross cut file, double cut file, flat file, clear, round file, square file, ठीक है, बहुत सारे होता है, ठीक है। फाइल, फाइल, फाइल यूज़ होगा, ठीक है। तो फाइल कहाँ पे करेंगे, इस साइड में फाइलिंग करेंगे, इस साइड में फाइलिंग करेंगे, इस साइड में फाइलिंग करेंगे, यहाँ पे फाइलिंग करेंगे, ठीक है। फाइलिंग करना है यहाँ पे, तो फाइल यूज़ करके इसको फाइलिंग करके क्या करना है, एक रेक्टेंगुलर, रेक्टेंगुलर शेप है तो रेक्टेंगुलर, ये यहाँ पे दिया हुआ है स्क्वायर, तो मेरा स्क्वायर शेप है, परफेक्टली स्क्वायर हो रहा है कि नहीं वो देखना है। सपोज यहाँ पे ये थोड़ा सा लाइन टेढ़ा है तो इसको फाइल करके इसको प्लेन करना है। मीन्स क्या करना है, यहाँ पे ये जो एंगल होगा ये 90 डिग्री होगा, ये 90 डिग्री होगा, मतलब ये जो लाइन इस एज के साथ इस एज परफेक्टली 90 डिग्री में रहेगा, मतलब ये भी 90 डिग्री होगा, यहाँ पे भी 90 डिग्री होगा, ठीक है। तो 90 डिग्री होगा कैसे, किससे चेक करेंगे, उसमें हम लोग यूज करेंगे try square, try square, okay, try square use करेंगे। तो माप प्लेनिंग के लिए हम लोग क्या क्या यूज करेंगे, file and try square, okay. तो प्लेनिंग मेरा हो गया, ठीक है। प्लेनिंग के लिए हम लोग क्या करेंगे, फाइल एंड ट्राई स्क्वायर से हम लोग चेक करेंगे, ठीक है, परफेक्टली 90 डिग्री हो रहा है कि नहीं। यहाँ पे सपोज कैसे चेक करेंगे, ये जो सरफेस है ये देखो, यहाँ पे ट्राई स्क्वायर देखने में कैसा होता है, एक एक ब्लेड रहता है, ये एक ब्लेड है, ठीक है, ठीक है, ये है ब्लेड, ये है ब्लेड और ये है बीम, बीम और स्टॉक भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये जो ये इसको लेके हम लोग 90 डिग्री है कि नहीं, कोई भी एक एज के रेस्पेक्ट में दूसरा एज, ठीक है, वो चेक करते हैं। तो कैसे मेज़र करते हैं, सपोज यहाँ पे हम लोग ऐसे बिठाएंगे, ये है ब्लेड, ब्लेड को ऐसे बिठाएंगे और ये है बीम, बीम को ऐसे बिठाएंगे, यहाँ पे बिठा के चेक करेंगे, ठीक है। अगर परफेक्टली 90 डिग्री है तो ये जो मेटल पीस है और ये जो ब्लेड है उसके अंदर से कोई लाइट पास नहीं करेगा, ठीक है, लाइट रेज पास नहीं करेगा। अगर पास कर रहा है मीन्स वो परफेक्टली स्ट्रेट नहीं है लाइन, ठीक है। तो ये चेक करके हमको मेज़र करके ये परफेक्टली चारों ओर 90 डिग्री बनाना है, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट, और फाइलिंग, फाइलिंग चेक कर लिया, चेक करने से देखा कि वहाँ पे गड़बड़ है, लाइन सीधा नहीं है, तो क्या करना है, फाइल करना है, ठीक है। फाइल क्या यूज़ करते हैं, फ्लैट फाइल यूज़ करते हैं, फ्लैट फाइल, फ्लैट फाइल, ठीक है। तो फाइल जो है, मैं इसको इरेज कर रहा हूँ, फाइल का बहुत सारा क्लासिफिकेशंस है। फ्लैट, ये जो फ्लैट फाइल है, हैंड फाइल है, hand file, next square file, square file, round file, round file, Triangular file, triangular file, half round file, half round file, okay. ये सब जो क्लासिफिकेशंस है ये क्या है, फाइल के जो है फाइल के क्रॉस सेक्शंस के जो फिगर है उसके ऊपर डिपेंड करता है। फ्लैट फाइल का क्रॉस सेक्शन कैसा है, एक थोड़ा सा टेपर्ड रहता है। एक फाइल है सपोज ये, ये ऐसा जाता है, ऐसा जाके मतलब ये जो पोर्शन है ये ऐसा टेपर्ड रहता है, ठीक है। ये है फ्लैट फाइल, ठीक है। हैंड फाइल में क्या होता है, हैंड फाइल में सेम रहता है। हैंड फाइल में क्या होता है, हैंड फाइल में ये जो विड्थ है ये सेम रहेगा, इसका जो विड्थ है ऑल ओवर सेम रहता है, ठीक है। नेक्स्ट स्क्वायर फाइल में क्या होता है, स्क्वायर फाइल में जो क्रॉस सेक्शन है इसका ये स्क्वायर रहता है। मतलब अगर आप जो फाइल यूज़ कर रहे हैं उसका क्रॉस सेक्शन देखेंगे तो ऐसा स्क्वायर रहेगा, ठीक है। समझ में आ रहा है। इसका, इसका इस साइड का व्यू यहाँ से अगर देखोगे तो इसका स्क्वायर, और राउंड में क्या आएगा, राउंड में ऐसा गोल रहेगा, ठीक है। हाफ राउंड में क्या आएगा, ऐसा रहेगा क्रॉस सेक्शन देखने में। ट्रायंगुलर फाइल ऐसा रहेगा क्रॉस सेक्शन, समझ में आ रहा है। तो ऐसा ऐसा जो क्रॉस सेक्शन रहेगा उसके ऊपर डिपेंड करके फाइल बहुत सारे टाइप्स के होते हैं और डिफरेंट ऑपरेशंस में हम लोग वो यूज़ करते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट, और एक चीज़, फाइल में जो कट रहता है, देखो फाइल, ये जो फाइल है इसमें एक फाइल है ये, इसमें क्या है देखो, ये जो कट रहता है ये है सिंगल कट, सिंगल कट, ठीक है, क्रॉस कट है, देखो क्रॉस जा रहा है, सिंगल क्रॉस कट फाइल ये। तो क्या है देखो, सिंगल क्रॉस कट फाइल में ये जो एंगल रहता है ये 60 डिग्री रहता है, यहाँ पे भी ये 60 डिग्री रहता है, ठीक है। तो ये जो एंगल है ये 60 डिग्री रहता है। लेकिन डबल क्रॉस कट फाइल में क्या होता है, एक ही क्रॉस कट रहता है और फाइल अगर डबल रहेगा तो क्या रहेगा, एक कट ऐसा रहेगा, दूसरा कट इस तरह से रहेगा, ठीक है। तो ये जो एंगल रहेगा इसका, इसका ये जो एंगल रहेगा एक एक तो 60 डिग्री, ये 60 डिग्री है, ठीक है। तो और एक जो दूसरा रहेगा वो क्या रहेगा, वो 60 से लेके 90 डिग्री तक रहेगा दूसरा, ठीक है। तो क्रॉस कट में एक का 60 डिग्री एंगल रहेगा डबल क्रॉस कट में, और एक जो कट रहेगा उसका एंगल रहेगा 60 टू 90 डिग्री, ठीक है। तो ये दोनों डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के फाइल है। तो फाइल से हम लोग बहुत ही small amount of material remove करते हैं, इसमें टाइम भी बहुत ज़्यादा लगता है। और फाइल को पकड़ने का आ, तरीका क्या है, फाइल का जो हैंडल है उसको एक हाथ में रखना है और जो हेड पोर्शन है उसमें हाथ से सपोर्ट देना है, मटेरियल वाइस में नीचे लगा रहेगा, उसमें हम लोग ऐसे ऐसे फाइलिंग करेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं कि बॉटम को दोनों हाथ से पकड़ लिया ऐसा ऐसे कर रहे हैं, ऐसा नहीं होता है, तो एक्सीडेंट हो जाएगा। और लेग जो है लेफ्ट लेग को आगे रखना है और राइट वाला थोड़ा पीछे रखना है और बैलेंस के साथ ऐसे मटेरियल को रिमूव करना है। ओके, तो मैं एक चीज़ यहाँ पे मिस करके गया, ये जो मटेरियल है उसको होल्ड कहाँ पे करना है, ये होल्ड होगा बेंच वाइस में, ठीक है। वाइस बहुत तरह का होता है, bench vice, pipe vice, pin vice, okay. तो बेंच वाइस में इसको लॉक करना है। तो बेंच वाइस में यहाँ पे हम लोग जो यूज़ करेंगे fitting shop में और कारपेंट्री में जो यूज़ किया था उसमें क्या डिफरेंस है। कारपेंट्री में जो जॉज है वो क्या रहेगा, वो स्मूथ रहेगा, लेकिन ये मेटल है, हेवी है, इसको ग्रिप करना बहुत डिफिकल्ट है, इसीलिए क्या होगा, इसका सरफेस रफ रहेगा, रफ रहेगा और इसको ग्रिपिंग के लिए मजबूर करेगा। तो मेटल पीस पीस को दोनों जॉस के अंदर फिट करना है और उसके बाद फाइलिंग करना है, ठीक है। तो इसमें वाइस रहता है, बेंच वाइस। तो वाइस देखने में क्या कैसा होता है, तो यहाँ पे एक रहता है ऐसा, यहाँ पे यहाँ पे ये जो है ये पोर्शन देखो ध्यान से देखना है, ये एक जॉ है और यहाँ पे एक, यहाँ पे एक जॉ है, ठीक है, यहाँ पे एक जॉ है रफ, ठीक है। तो ये जो है ये है हमारा fixed, fixed jaw, fixed jaw, और ये है मूवेबल, मूवेबल, ओके। तो इसको हम इस लीवर, ये है लीवर, इस लीवर को अगर हम घुमाएंगे तो ये क्या होगा, ये ऑटोमेटिकली इस तरफ आ जाएगा। यहाँ पे एक स्क्रू दिया हुआ है, लीड स्क्रू, तो उसके ऊपर ये घूमेगा तो ये ऑटोमेटिकली पीछे आ जाएगा। तो ये है बेंच वाइज, ये है फिक्स्ड लीवर, फिक्स्ड जॉ, और ये है मूवेबल जॉ। तो ये मूव करके जॉब को फिट करना है, फिर उसको टाइट कर देना है, टाइट करने के बाद उसके बाद काम करना है, ठीक है। तो फर्स्ट तो फर्स्ट काम क्या होगा, फर्स्ट काम है जॉब को आपको प्रॉपरली होल्ड करना वाइस पे। Then after that you start planing operation, okay. आपको डायग्राम दिया रहेगा कि क्या बनाना है, डायमेंशंस भी दिया रहेगा। तो फर्स्ट काम है प्लेनिंग करना, ठीक है। प्लेनिंग करना है, चारों साइड्स में परफेक्टली 90 बनाना है। उसके बाद क्या करना है, ये जो फ्लैट सरफेसेस है उसमें भी रस्ट रहेगा, उसको भी घिस के एकदम नया चकाचक स्टील कलर का बना देना है, ठीक है। रस्ट जो है उसको भी रिमूव कर देना है, ठीक है। हो गया इतना सारा काम। नेक्स्ट, नेक्स्ट उसके बाद नेक्स्ट है मार्किंग। ये काम हो गया, मार्किंग होगा। तो दोस्तों मार्किंग बहुत सारे कॉलेजेस में अभी मार्किंग के पहले एक चॉकिंग ऑपरेशन करवाया जाता है, बहुत सारे कॉलेजेस करते भी नहीं है, लेकिन जो प्रॉपर प्रोसेस है मार्क प्लेनिंग के बाद मार्किंग से पहले आपको चॉकिंग करना है, ठीक है। चॉकिंग करने से क्या होगा, आपको मेटल पीस है, आप कोई भी एक चीज़ से उसके ऊपर स्क्रैच डालेंगे तो वो विजिबल नहीं होगा। सपोज एक मेटल, कोई एक मेटल ऐसा शार्प कुछ है, स्क्राइबर टाइप का, तो उससे आप स्क्रैच डालेंगे तो वो स्क्रैच विजिबल नहीं होगा। इसीलिए क्या करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल ये जहाँ पे मार्किंग करना है यहाँ पे हम लोग चौक को पानी में भिगो के उसको पूरा एक पेंट के तरह बना के इसमें लगा देना है। फिर उसको पाँच या दस मिनट उसके धूप में सुखो देना है। तो यहाँ पे एक पेंट हो गया वाइट कलर, कोई भी कलर का। उसके बाद आपको क्या करना है, तो इसके बीच में एक चॉकिंग ऑपरेशन आ रहा है, चॉकिंग, चॉकिंग ऑपरेशन, ठीक है। तो ये पूरा वाइट कलर या कुछ कलर का बन जाएगा। उसके बाद आप क्या करेंगे, जो है मार्किंग ऑपरेशन करेंगे। मार्किंग ऑपरेशन के लिए क्या-क्या करना पड़ेगा, मार्किंग ऑपरेशन के लिए क्या-क्या टूल्स यूज़ होंगे यहाँ पे। सपोज ये 20 या 20 है तो मेजरमेंट लेना है कोई भी साइड से, इसके लिए आप यूज़ करेंगे स्टील रूल, स्केल नहीं, स्केल ही है हालांकि, लेकिन हम लोग इंजीनियरिंग टर्म में इसे स्टील रूल बोलते हैं। इसका रीज़न मैंने पहले वीडियो में भी बताया था, स्टील रूल क्यों बोलते हैं, क्यों हम लोग उसको स्केल नहीं बोलते, क्योंकि एक साइड में इसका एम एम और सेंटीमीटर का स्केल रहता है या एक साइड में इंच का रहता है, ठीक है, एक साइड में इंच का रहता है। और इसमें एक खासियत यही है स्टील रूल में कि इसमें बहुत छोटा से छोटा अमाउंट यहाँ पे मेज़र कर सकते हैं, जो कि हालांकि नॉर्मल स्केल में वो पॉसिबल नहीं है। तो आप स्टील रूल लेके अगर ध्यान से देखेंगे तो वहाँ पे एक इंचेस में क्या रहता है, 64 डिविजन्स रहता है। मतलब एक इंच को आप 64 डिवाइड कर सकते हैं, 64 डिवाइड कर सकते हैं। तो एक इंच का सिक्सटी फोर्थ डिवीजन मतलब क्या होता है, वन एम एम से भी बहुत कम होता है। तो इसीलिए ये खूब प्रिसाइज एक मेजरमेंट देता है और बहुत कम मेजरमेंट लेने के लिए भी हम लोग स्टील रूल का यूज़ कर सकते हैं। सो, ये है हमारा मिनिमम, मिनिमम मेजरमेंट। तो स्टील रूल से हम लोग minimum one sixty fourth inch measure कर सकते हैं। ये भी वाइवा में आता है, इसको ध्यान में याद रखना है, बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये याद में रखना है। तो स्टील रूल से मैं मेज़र कर दिया यहाँ पे, ठीक है, मेज़र कर दिया 2020 यहाँ पे आ, एक लाइन ड्रॉ कर दिया। और ये सपोज ये जो सेंटर है इसका भी यहाँ से 20 और 20 है, ये, ये भी यहाँ पे मार्क करना है। तो मार्क यहाँ पे मार्किंग किससे करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे एक स्क्राइबर से एक लाइन ड्रॉ कर दिया। फर्स्ट ऑफ ऑल ध्यान में रखना है क्या यूज़ करना है, स्क्राइबर। स्क्राइबर क्या है, मेटल पीस का एक शार्प चीज़ है, मतलब शार्प एक बार है, एकदम शार्प पेन, पेन की तरह पेन, उससे हम लोग ड्रॉ करते हैं मेटल पीसेस में, ठीक है। तो जैसे कि हालांकि आपको याद होगा पिछले वीडियो में मैंने दिखाया था कि कारपेंट्री में हम लोग मार्किंग के लिए क्या उसको करते थे, मार्किंग गेज और मोर्टिस गेज। सेम ऐसा ही एक मार्किंग के लिए फिटिंग में यूज़ होता है। ये है क्या, ये है स्क्राइबर, ठीक है, ये है स्क्राइबर, एकदम नुकीला, बहुत ही शार्प, ठीक है। इससे हम लोग क्या करते हैं, मार्किंग करते हैं। यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करेंगे, यहाँ पे भी एक लाइन ड्रॉ करके इसका सेंटर लोकेट करेंगे, ठीक है। ट्वेंटी ट्वेंटी स्टील रूल से मेजर कर लिया तो इसका सेंटर, ड्रिल का सेंटर है यहाँ, ठीक है। दिखा रहा हूँ मैं, ये ड्रिल का सेंटर है, मिल गया यहाँ। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद आपको फर्स्ट, उसके बाद ये जो मार्किंग है ये तो पेंट के ऊपर है, और पेंट में अगर हाथ अगर घिस जाता है तो आपका मार्किंग इनविजिबल हो जाएगा, तो वैनिश हो जाएगा आपका मार्किंग। तो इसे परमानेंट मार्किंग में कन्वर्ट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो लाइन आपने ड्रॉ किया है उसके ऊपर से directly with the help of punch, क्या बोला मैं, पंच, पंच, पंच यूज़ करना है। पंच यूज़ करके वहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे सपोज एक पंच किया, यहाँ पे पंच, यहाँ पे डॉटेड डॉटेड पंच करना है लाइन के ऊपर, ठीक है। यहाँ पे भी एक पंच करना है, ठीक है। Punch and hammer, hammer, hammer use होता है। कौन सा hammer, ball pin hammer use होता है, ठीक है। हैमर का भी बहुत सारे टाइप्स है, ball pin hammer, cross pin hammer, ठीक है। तो मैं टाइप्स में नहीं जा रहा हूँ, ये बॉल पिन हैमर यूज़ होता है, स्लेज हैमर, बहुत सारे, मैलेट मतलब सॉफ्ट हैमर, ठीक है। और punches, punch, punch two types का होता है, एक है प्रिक पंच, प्रिक पंच और एक है सेंटर पंच, सेंटर पंच, ठीक है। प्रिक पंच में जो एंगल होता है, सपोज प्रिक पंच कैसा दिखता है, एक नुकीला ऐसा सा चीज, ठीक है। तो ये जो एंगल है, मतलब यहाँ पे अगर डालेंगे, ये जो एंगल है, ठीक है, ये जो एंगल है, ये जो एंगल है यहाँ पे, तो ये जो एंगल है बहुत ही कम होगा, ठीक है। सपोज यहाँ पे भी एक लाइन अगर ड्रॉ करें, ये जो एंगल आएगा यहाँ पे, ये सपोज fifteen, मैक्सिमम फिफ्टीन टू थर्टी, थर्टी या फोर्टी डिग्री मैक्सिमम, ठीक है। ये जो एंगल आएगा ये आएगा थर्टी के करीब, ठीक है, ये थर्टी के करीब ये जो एंगल आएगा। और सेंटर पंच में क्या आएगा, सेंटर पंच में जो एंगल आएगा, ये जो एंगल है, सॉरी ये एंगल नहीं, ये अंदर का जो एंगल है ये थर्टी डिग्री मैक्सिमम ऐसा रहेगा। और सेंटर पंच में क्या रहेगा, सेंटर पंच में एंगल ज़्यादा रहेगा, ये नाइन्टी डिग्री रहेगा, सिक्सटी से नाइन्टी, सिक्सटी से नाइन्टी डिग्री रहेगा। ये है हमारा सेंटर पंच। पंच बिठा के उसके ऊपर हैमर से स्ट्राइक करना है, ठीक है, ज़्यादा जोर से नहीं, ठीक है, मीडियम प्रेशर में स्ट्राइक करना है, ठीक है। तो सेंटर पंच कहाँ पे यूज़ करता है, इसका देखो नोकीलापन कम है, एंगल ज़्यादा है, तो पेनिट्रेट जो जहाँ पे करेगा उसका एरिया ज़्यादा होगा, ठीक है। तो ये सेंटर, सेंटर लोकेट करने के लिए यूज़ होता है। तो यहाँ पे ड्रिल का जो सेंटर लोकेट करेंगे इसके लिए हमको क्या यूज़ करना पड़ेगा, सेंटर पंच, ठीक है। और प्रिक पंच कहाँ पे यूज़ करना है, ये सपोज एक लाइन है, इसको कट करना है, तो यहाँ पे ज़्यादा पेनिट्रेट करने का ज़रूरत नहीं है, इसको काटना है, तो यहाँ पे हम लोग प्रिक पंच यूज़ करेंगे इसमें, समझ में आ रहा है, ठीक है। तो इतना सा चीज़ है, तो मार्किंग हो गया। नेक्स्ट मेरा मार्किंग हो गया, बीच में चॉकिंग ऑपरेशन था वो भी मैंने बोल दिया, मार्किंग हो गया। Next, next ball pin hammer, hammer के बारे में थोड़ा बोल देता हूँ। Ball pin hammer, hammer, hammer कैसा रहता है देखने में, ये पीछे वाला ऐसा, ठीक है, ये हैंडल रहता है। देखो ये है बॉल पिन, ये है पिन लेकिन बॉल के तरह है, ठीक है ना, गोल है बॉल के तरह। तो ये है हमारा, ये हैमर का फेस है, ये है फेस, ये यहाँ पे आई है। नेक्स्ट इसे हम लोग वेज बोलते हैं, वेज, और ये है बॉल, ठीक है, ball pin hammer. Cross pin, ये पिन अगर क्रॉस टाइप का है, ठीक है, तो इसके ऊपर हैमर का क्लासिफिकेशंस है। तो मैं उतना डिटेल्स में यहाँ पे डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, क्या क्या यूज़ होता है वो बस जस्ट बता रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट बॉल पिन हैमर हो गया। नेक्स्ट या third point, third process, third, this is the process, process fitting का प्रोसेस क्या है।
कटिंग, उसके बाद ड्रिलिंग। कटिंग ये वाला कटिंग करेंगे और यहाँ यहाँ पे ड्रिल करेंगे, ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट कटिंग के लिए हम लोग क्या यूज़ करेंगे यहाँ पे, हैक सॉ। कारपेंट्री में क्या की यूज़ किया था, रिप सॉ। कटिंग में जो यहाँ पे हैक सॉ यूज़ करेंगे वो जो है ब्लेड, वो उसमें कार्बन कार्बन परसेंटेज ज़्यादा है, इसीलिए क्या होता है अगर थोड़ा सा भी इधर उधर हुआ तो वो ब्लेड टूट जाएगा, ठीक है। ये एक फ्रेम रहता है ऐसा और यहाँ पे एक हैंडल रहता है, इसको पकड़ना है और यहाँ पे यहाँ पे एक ब्लेड, ये ब्लेड ऐसा रहता है, इसको पकड़ के यहाँ पे स्क्रू नट बोल्ट रहता है ब्लेड को लगाने के लिए। तो ये हो गया हैक सॉ, इससे हम लोग कटिंग करते हैं। तो ये ब्लेड स्पेसिफाई होता है टीपीआई से कितना टीथ पर इंच रहता है इसमें, ठीक है। तो हैक सॉ यूज़ करेंगे इसको काटने के लिए, हो गया क्लियर। नेक्स्ट, काटने के बाद ये जो साइड्स है इसमें आप प्लेनिंग कर सकते हैं, लेकिन बहुत सारे कॉलेजेस में बोलते हैं कि नॉर्मल कटिंग करो, किसका कटिंग कितना अच्छा है उसके बेस, उसके ऊपर बेस करके भी आ, नंबर मार्क्स मिलता है। तो डिपेंड करता है कौन से कॉलेज में कैसे कराता है उसके ऊपर, ठीक है। तो ये हो गया हैकशॉ, हैकशॉ हम लोग यूज़ करेंगे। नेक्स्ट दोस्तों, नेक्स्ट टॉपिक जो आ गया ड्रिलिंग। यहाँ पे कटिंग हो गया, हैकशॉ यूज़ करके हम लोग यहाँ पे कटिंग कर दिए, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट यहाँ पे ड्रिल करना है। ड्रिल, ड्रिल के लिए हम लोग ड्रिल मशीन यूज़ करेंगे। सिंपल सी बात है, ड्रिल मशीन में हम लोग जाएंगे, ऑटोमेटिकली वहाँ पे ड्रिल बिट रहेगा, ड्रिल कर देंगे, यहाँ पे इस पॉइंट को सेंटर करके सेट करके उसको ड्रिल कर देंगे। लेकिन ये एक इम्पॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे है कि हम लोग यहाँ पे ड्रिल करके थ्रेड बनाने वाले हैं, ठीक है। थ्रेड कैसे बनाएंगे? थ्रेड दो तरीके से बना सकते हैं। शेफ्ट में अगर बना रहे हैं बाई मशीन तो लेद यूज़ करके बना सकते हैं, लेकिन FITTING SHOP में हम लोग ये जो थ्रेड बना रहे हैं इंटरनली वो मैनुअली बनाएंगे। किसको यूज़ करके? टैप यूज़ करके हम लोग ये थ्रेड बनाएंगे, ठीक है। तो ये टैप का एक साइज़ है। तो ये जो है, ये सपोज इसका ये जो थ्रेड है इसका डायमेंशन दिया है एम एट, ये जो होल है M eight, M eight, M eight means the metric, M denotes the metric dimension, eight क्या है इसका आउटर डायमीटर, नॉमिनल डायमीटर 8 एम एम ये डिनोट करता है, ठीक है। तो ये है, ये होल होगा 8 एम एम का, ठीक है। तो 8 एम एम का अगर होगा तो, और पिच, पिच भी दिया रहेगा, पिच 1.25 सपोज, ठीक है, थ्रेड का पिच भी दिया हुआ है 1.25 मीन्स द पिच, ठीक है, M eight, eight is the diameter, 1.25 is the pitch. So M eight into 1.25 ये है होल। तो इस होल को क्रिएट करने के लिए हमें क्या, कौन सा ड्रिल बिट और ड्रिल बिट का साइज क्या हो, होना चाहिए वो हमें निकालना पड़ेगा। इसके लिए एक फॉर्मूला है, ये है drill size. Drill size, drill size क्या आएगा, T minus two D. T is the outer diameter, outer diameter minus 2 into D means depth of the thread, D is the depth of the thread, ठीक है, पिच नहीं, डेप्थ ऑफ द थ्रेड। देखो एक, एक थ्रेड है, ठीक है, पिच क्या है, एक सेम चीज से यहाँ की डिस्टेंस ये हो गया आपका पिच, लेकिन डेप्थ क्या है, यहाँ पे एक लाइन अगर ड्रॉ करेंगे, ये जो हाइट है ये हो गया आपका डेप्थ। डेप्थ पिच से रिलेटेड रहता है, मतलब इसका एक कनेक्शन रहता है डिजाइन में, डेप्थ पिच से कनेक्टेड रहेगा। सपोज, आ, बोल दिया जाएगा depth is 0.61 of the pitch, ठीक है, ऐसा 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 रिलेशन रहता है, ठीक है। तो ये है हमारा फॉर्मूला एक्चुअली, इससे हम लोगों को ड्रिल साइज निकालना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद में रखना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट इसको अवॉइड करके हम लोग एक शॉर्टकट चीज़ भी है जिससे हम लोग अप्रॉक्स सही निकल के आता है एक चीज़, ड्रिल साइज, वो है एक फॉर्मूला है drill size equals to outer dia into 0.8। इसको अगर करेंगे तो आपका ड्रिल साइज निकल के आएगा। सपोज अगर सपोज इसको ही हम लोग कर रहे हैं एम एट, आउटर डाया एट है तो एट इंटू ज़ीरो पॉइंट एट, इसको करके देखते हैं टेन सिक्सटी फोर, मतलब सिक्स पॉइंट फोर एम एम। तो ड्रिल बिट का साइज होना चाहिए six point four M M. Six point four M M का ड्रिल बिट अगर लगाएंगे तो हम लोग एम एट का ये होल मिल जाएगा। समझ में आया, क्लियर हुआ? तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं, इसको भी यूज़ कर सकते हैं, कोई भी एक यूज़ कर सकते हैं। ये एक्यूरेट है लेकिन ये अप्रॉक्स है, लेकिन ये भी चलता है, ये भी चलता है, ठीक है। तो ये भी सही निकलता है, इसमें भी कोई डाउट नहीं है, ठीक है। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, मतलब फिटिंग में ये क्वेश्चन वाइवा में तो आएगा ही, क्वेश्चन में भी मिल सकता है, तो इसको याद में रखना है, ठीक है। तो मैं इसको इरेज कर देता हूँ। चलो चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट ड्रिलिंग हो गया। ड्रिलिंग के बाद आप, ड्रिल के बाद आप होल को फिनिशिंग करने के लिए रिमिंग ऑपरेशन कर सकते हैं, हो गया। नेक्स्ट बहुत ही सिंपल है, रिमिंग ऑपरेशन कर सकते हैं। नेक्स्ट नंबर फोर में आ जाते हैं टैपिंग, मतलब ड्रिल के बाद यहाँ पे थ्रेड बनाना है, इंटरनल थ्रेड बनाना है, ठीक है। उसके लिए हम लोग टैप सेट यूज़ करेंगे, टैप सेट मैनुअली करना है, टैप सेट यूज़ करेंगे। और टैप को, टैप को होल्ड करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, टैप रेंज यूज़ करेंगे, W R wrench, tap wrench use करेंगे, टैप सेट, और उसको होल्ड करने के लिए टैप रेंच। टैप रेंच कैसा रहता है मैं दिखाता हूँ, ये एक ऐसा सेट रहता है, हम्म ठीक है। यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे ऐसा, मतलब ये घूमता है, ये इसको, इसको घुमाएंगे तो एडजस्ट कर सकते हैं ये दोनों साइड से। तो ये, ये गैप यहाँ पे जो है, यहाँ पे टैप को, टैप का जो बॉटम एंड है उसको होल्ड करेंगे, होल्ड करके यहाँ पे हाथ लगाएंगे, यहाँ पे हाथ रखेंगे, यहाँ पे हाथ रख के वो जो ड्रिल है उसके अंदर डाल के उसको घुमाएंगे, ठीक है। तो ये है, ये बॉटम पोर्शन यहाँ पे ये जो एज है इसके अंदर सेट हो जाएगा। ऐसा नहीं, हाँ, टैप का जो क्रॉस सेक्शन रहेगा बॉटम का ऐसा रहेगा, तो ये जो कॉर्नर है ये कॉर्नर कॉर्नर पे सेट हो जाएगा, पूरा टाइट हो जाएगा, टाइट के टाइट करके उसके बाद हम लोग घुमाएंगे उसके ऊपर, ठीक है। तो ये है टैप रेंच। और टैप क्या है देखो, ये है एक टैप। यहाँ पे तीन टाइप का टैप रहता है, देखो थ्री टाइप्स की टैप रहता है यहाँ पे, हाँ थ्री टाइप्स की टैप रहता है।
और ये तीन टाइप का, ये नंबर वन टू थ्री, ठीक है। एक सेट दिया जाएगा, सेट में तीन ही रहेगा, तीन टैप, ठीक है। टैप क्या करेंगे, फर्स्ट कौन सा यूज़ करेंगे, फर्स्ट नंबर वन, इसे हम लोग बोले बोलते हैं rougher, R U G H E R, high rougher. This is the intermediate, intermediate, this is the finisher, finisher, और इसे हम लोग बॉटमिंग टैप भी बोलते हैं, बॉटमिंग टैप, बॉटमिंग टैप, ठीक है। तो दोस्तों इसको हम लोग आइडेंटिफाई कैसे करेंगे, देखो फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो टैप है, टैप के ये इस पोर्शन में क्या है, थ्रेड रहता है, थ्रेड, ठीक है। तो राफर में क्या है, देखो ये एक, एक ब्लाइंड होल है, उसमें अगर कोई भी एक चीज़ घुमा घुसा के घुमाना पड़ेगा तो अगर पूरा थ्रेड रहेगा ऊपर से ही तो ये घुस नहीं पाएगा। तो इसीलिए क्या करते हैं, जिसमें एंड पोर्शन टेपर्ड ज़्यादा रहेगा, टेपर्ड ज़्यादा रहेगा, उसमें थ्रेड कम रहेगा, ठीक है। इसमें क्या होता है, जो एंड पोर्शन है उसका अप टू सिक्स थ्रेड ब्लंट रहेगा, ठीक है। और इसमें क्या होगा, इसमें four, up to four threads blunt रहेगा, और लास्ट में क्या आएगा, एकदम बॉटम तक थ्रेड रहेगा, इसमें बॉटम तक थ्रेड रहेगा, ठीक है। तो फर्स्ट जो टैप, टैपर सेक्शन ज़्यादा है, जिसमें थ्रेड ब्लंट ज़्यादा है, वो फर्स्ट यूज़ करना है। नेक्स्ट जिसमें मीडियम है पोर्शन, मतलब थ्रेड पोर्शन चार तक है, चार नंबर तक थ्रेड ब्लंट किया गया है मैक्सिमम चार से पाँच, वो है इंटरमीडिएट। और लास्ट में फिनिशर जिसमें कोई ब्लंट पोर्शन नहीं रहता है, उसमें पूरा ही थ्रेडेड रहता है, ठीक है। तो ये फर्स्ट यूज़ करेंगे, फिर सेकंड, फिर थर्ड, तीनों बार बार यहाँ पे यूज़ करेंगे। टेपरेंस में सेट करेंगे, फर्स्ट नंबर वन अप्लाई करेंगे, फिर नंबर टू अप्लाई करेंगे, फिर नंबर थ्री अप्लाई करेंगे, क्लियर। तो ये यहाँ पे एक थ्रेड, इंटरनल थ्रेड क्रिएट हो जाएगा, क्लियर। तो ये, ये जो इंटरनल थ्रेड यहाँ पे क्रिएट होगा, ठीक है, कैसे क्रिएट करना है, देखो तीन या चार बार इसको राउंड घुमाना है, फिर एक एंटी क्लॉकवाइज मोशन देना पड़ेगा, क्योंकि क्लियरेंस के लिए, क्योंकि अंदर में जब हम लोग टैप घुमा रहे हैं तो मेटल यहाँ पे रिमूव हो रहा है, तो वो मेटल जम जा रहा है, वहाँ पे स्टोर हो रहा है। तो लेकिन उसे क्लियरेंस के लिए हम लोग क्या करेंगे, तीन या चार बार क्लॉकवाइज घुमाने के बाद एक बार एंटी क्लॉकवाइज मोशन में उसको घुमाएंगे, ठीक है। तो ये हो गया चीज़ें।
और एक चीज़ ध्यान में रखना है, देखो यहाँ से थ्रेड स्टार्ट हो रहा है हर एक में, ठीक है। तो घुमाते घुमाते हम लोग, बहुत सारे बच्चों को ये प्रॉब्लम होता है, जब वो टैप घुमाता है, घुमाते घुमाते चला जाता है, घुमाते घुमाते क्या हो जाता है, ये जो पोर्शन है, ये जो पोर्शन है, ये टोटल थ्रेडेड पोर्शन टोटल क्या होता है, ड्रिल के अंदर चला जाता है, मतलब ड्रिल से बाहर हो जाता है, मतलब ये होल जो आता है, होल यहाँ पे आ जाता है, मतलब ये पूरा पास करवा देता है। तो होल जब यहाँ पे आ जाता है तो टैप वहाँ पे अटक जाता है, आप टैप नहीं, नहीं निकाल पाएंगे इस कंडीशन में। तो इसीलिए ध्यान में रखना है कि मैक्सिमम जितना तक थ्रेड है उससे ज़्यादा ऊपर उसको मत घुसाइए, मतलब मैक्सिमम लिमिट यहाँ तक है, इससे ज़्यादा हम लोग क्या करेंगे, वो जो टैप रेंच है उसको नहीं घुमाएंगे, ठीक है, क्योंकि ये होल यहाँ तक है, मतलब घुमाते घुमाते यहाँ पे था, घुमाते घुमाते ये ऊपर तक आया, यहाँ तक। अगर इसको यहाँ तक लेके चला गया, यहाँ पे एक ग्रूव टाइप का रहता है, यहाँ पे अगर चला गया बाई चांस ये टैप पूरा नीचे चला गया थ्रेडेड पोर्शन, तो यहाँ पे टैप सेट अटक जाएगा, आप टैप निकाल नहीं पाओगे। फिर उस मेटल को इधर कट करके निकालना पड़ेगा और आप ज़्यादा घिसटानी करेंगे तो ये टैप सेट टूट सकता है, ठीक है। ये था चीज़ें। सो थ्रेडिंग हो गया, इंटरनल थ्रेडिंग, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग टैप और टैप रेंज यूज़ करेंगे। नेक्स्ट, नेक्स्ट पोर्शन है dyeing. Dyeing means external threading के लिए यूज़ होता है। क्या यूज़ होता है डाइंग ऑपरेशन? यहाँ पे एक इंटरनल थ्रेड हुआ और एक हमें स्टील रॉड दिया जाएगा, जहाँ पे टू या थ्री एम एम तक हमें एक्सटर्नल थ्रेड बनाना पड़ेगा, ठीक है, एक्सटर्नल थ्रेड बनाना पड़ेगा, ठीक है, समझ में आया? एक्सटर्नल थ्रेड यहाँ पे बनाना पड़ेगा। तो कैसे बनाएंगे एक्सटर्नल थ्रेड? यहाँ पे यूज होगा डाई एंड डाई स्टॉक। तो die and die stock use होगा, इसे हम लोग डाइंग ऑपरेशन बोलते हैं। इस रॉड को हम लोग वाइस पे होल्ड करेंगे, ठीक है। फिर इसके एंड जो पोर्शंस हैं, पहले थोड़ा सा, थोड़ा सा उसमें फाइलिंग करेंगे इस पोर्शन में, तो ये थोड़ा मतलब थोड़ा सा टेपर्ड हो जाएगा, थोड़ा सा फाइलिंग करेंगे तो थोड़ा सा टेपर्ड होने से क्या होगा, जो डाई रहेगा डाई को सेट करने में आसानी रहेगी। तो डाई कैसा है, डाई है एक गोल ऐसा पोर्शन जहाँ पे ऐसा ऐसा अंदर में थ्रेड रहता है, ठीक है। तो डाई ऐसा रहता है, ठीक है। ये सिंगल डाई है और डाई को अंदर में घुसा के, मतलब रॉड को इसके अंदर घुसा, यहाँ पे थ्रेड रहता है, ये थ्रेड है, शार्प कटिंग एज रहता है, थ्रेड ऑटोमेटिक थ्रेड बाहर में क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। तो ये है डाई। तो इस डाई को कहाँ पे सेट करते हैं, डाई एंड स्टॉक, ये एक पोर्शन ऐसा रहता है, ठीक है। यहाँ पे डाई को सेट किया जाता है नट बोल्ट से, ठीक है। यहाँ पे डाई सेट हो जाता है। तो यहाँ पे एक ध्यान में रखना है कि डाई जब सेट होगा, यहाँ पे डाई स्टॉक जो रहता है, डाई स्टॉक में ध्यान में रखना है, ये एक, एक मतलब कवर की तरह है, मतलब ऐसा रहता है। देखो ये एक ऐसा ऐसा पोर्शन रहता है। डाई स्टॉक को अगर देखोगे तो ऐसा रहता है, ऐसा। तो डाई आके यहाँ पे सेट हो जाएगा, सर्कुलर है ना, यहाँ पे सेट हो जाएगा डाई। मतलब ये हैंडल है, ये हैंडल है और ये है डाई। इसके अंदर से आपको रॉड को लगाना है, मतलब ये वाइस में सेट हो गया और ये है रॉड आपका, ठीक है, और ये थ्रेड, और आपको यहाँ पे लगा के इसको घुमाना है, ठीक है। यहाँ पे हाथ रख के इसको घुमाना है, थ्रेड घुमाना है। तो ये यहाँ पे ध्यान में रखना है कौन सा पोर्शन डाई एंड स्टॉक का दोनों तरफ रहेगा। तो बहुत सारे बच्चों को दिक्कत होता है कि कौन सा साइड ऊपर में रखना है। देखो दोस्तों, ये डाई जो है, डाई सेट कहाँ पे हो रहा है, इसके ऊपर ये एक मतलब एक गैप रहता है जहाँ पे डाई को डाल दिया जाता है। और डाई अगर सेट होने के बाद देखना है, डाई के ऊपर थोड़ा सा गैप रहेगा, ठीक है, डाई के ऊपर थोड़ा सा गैप रहेगा यहाँ पे, ठीक है। डाई को सेट करने के बाद थोड़ा सा यहाँ पे गैप रहेगा। अगर डाइस ये यहाँ पे पीछे से यहाँ पे गैप फील हो जाएगा। देखो दिखाता हूँ, ये अच्छे से दिखाता हूँ थोड़ा बड़ा करके, ठीक है। ये पोर्शन है, ठीक है, ऐसे समझ में नहीं आएगा आपको। ये जो पोर्शन है देखो ऐसा रहता है, हाँ ऐसा रहता है, नीचे से ऊपर से राउंड रहता है। मतलब ये, ये जो पोर्शन है ये है डाई, और ये यहाँ पे सेट हो गया। ये दोनों बैरियर है, मतलब नीचे से जितना भी प्रेशर दो ऊपर से वो निकलेगा नहीं, ठीक है। मतलब ऊपर में गैप रहेगा थोड़ा सा, ये ऊपर पोर्शन में एक गैप रहेगा सराउंडिंग में, और नीचे से यहाँ से रॉड को लगा के आप नीचे प्रेशर दोगे तो डाई ऊपर उठने का कोशिश करेगा लेकिन निकलेगा नहीं। तो ऊपर में गैप रहेगा थोड़ा सा, देखना जब डाई स्टॉक देखोगे तो देखना ऊपर में एक गैप रहता है और डाई नीचे से ऐसे फिट हो जाता है, ठीक है। और इसी को अगर तुम लोग जो गैप है, गैप को अगर नीचे कर दोगे, नीचे लगा के तुम प्रेशर दोगे तो क्या हो जाएगा, ऊपर में तो इस साइड में तो कोई रोकने वाला कुछ है ही नहीं, तो ये डाई प्रेशर्स में क्या हो जाएगा, निकल के बाहर आ जाएगा, ठीक है। हालांकि नट बोल्ट रहता है लेकिन वो तो टाइट किया हुआ रहता है, लेकिन बहुत सारा प्रेशर देने से वो उस नट बोल्ट को छोड़ के ये बाहर निकल के आता है, ठीक है। तो ये भी ध्यान में रखना पड़ेगा आपको, ठीक है दोस्तों। ये है डाई एंड डाई स्टॉक इसका पोर्शन, ठीक है। तो ऑलमोस्ट हो गया। देखो ये एक एक्सटर्नल थ्रेड बना दिया with the help of die and die stock एक रॉड के ऊपर, और यही रॉड ये, ये जो होल है उसमें मैच कर जाएगा, नट बोल्ट जैसे मैच होता है ना, इसको अगर आप यहाँ पे फिट करोगे तो ये इंटरनल थ्रेड के अंदर ये रॉड फिक्स्ड हो जाएगा। तो यही था हमारा फिटिंग का वर्क। मतलब इसमें सारा जो है ऑपरेशंस मैंने दिखाने का कोशिश किया, ये सारा ऑपरेशंस इतना ही है। लेकिन ये जॉब जो है बहुत सारे कॉलेजेस में बहुत टाइप्स के होते हैं। सपोज ड्रिल एक के जगह दो हो सकता है, कटिंग ऐसा स्क्वायर ना होके ट्रायंगुलर हो सकता है, ठीक है। तो ऐसा ऐसा टाइप्स रहते हैं, लेकिन मोर और लेस ऐसा ही होता है। तो ये सब चीज़ें ध्यान में रख के आपको WorkShop में काम करना पड़ेगा। और एक चीज़, और एक चीज़ ध्यान में रखना है कि काम करने के बाद, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, स्टूडेंट्स को पता होना चाहिए कि इसके ऊपर भी टीचर्स लोग मार्क्स देते हैं। आपको जो Tools देते हैं, Tools आप लोग लेते हैं, लेने के बाद क्या करते हैं, उसको काम करते हैं। काम करने के बाद जहाँ पे काम किया वहाँ पे मेटल पीसेस, चिप्स बहुत ही डेंजरस होते हैं, तो वो गिरा हुआ रहता है। तो वो गिरा हुआ रहता है, काम होने के बाद आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उस जगह को या Tools को साफ करके फिर उसको रिटर्न करें। अगर आप गंदा करके प्लेस को छोड़ रहे हैं तो उसके ऊपर भी टीचर्स लोग मार्क्स डिडक्ट कर सकते हैं, इसको ध्यान में रखना है। तो ट्रे को साफ करना है, Tools को साफ करना है, वाइस जहाँ पे काम किया उसको भी साफ करके फिर उसको आपको जॉब को सबमिट करना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट, दोस्तों एक इम्पॉर्टेंट और एक चीज़ मैं मिस कर गया। देखो यहाँ पे जब ड्रिलिंग होता है, ड्रिल करने के बाद जिस साइड से ड्रिल होता है मेटल प्लेट प्लेट के उस साइड में देखना शार्प एजेस निकल के आता है, ठीक है, शार्प एजेस अपोजिट साइड में निकल के आता है, उसे हम लोग बोलते हैं बार, ठीक है। ऐसा होल इस साइड में करेंगे तो उस साइड में मेटल पीसेस ऐसा शार्प एजेस निकल के रहे आएगा, तो इसे हम लोग बोलते हैं बार, ठीक है। तो ये बार निकल के आएगा, इसमें अगर हाथ लगाओगे तो हाथ कट सकता है, एक्सीडेंट हो सकता है। तो ऐसे ड्रिलिंग के बाद आपको क्या करना है, इस बार को रिमूव करना है, जिसे हम लोग डी बारिंग ऑपरेशन बोलते हैं। डी बारिंग, डी बारिंग ऑपरेशन यहाँ पे हो, हो जाएगा। डी बारिंग ऑपरेशन करेंगे मतलब यहाँ पे ओनली फाइल लेके थोड़ा सा रब करना है, तो ये बार जो है निकल जाएगा और कोई दिक्कत नहीं रहेगा, ठीक है। तो ये भी बहुत सारे एग्ज़ाम में आता है कि ये क्या है, निकल के बाहर में जो मेटल पीसेस निकल के रह, आ रहे हैं उसे क्या बोलते हैं, ये है बार, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ कि आपको फिटिंग में थोड़ा बहुत नॉलेज मिला होगा और समझने में भी आसानी हुआ होगा। तो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, चलिए बाय बाय।